Hello everyone, now we are going to cover the topic home visit. Home visit मतलब गृह मुलाकात। गृह मुलाकात क्या होता है? जो गृह मुलाकात होता है, एक जो uh, महिला स्वास्थ्यकर्मी होती है वो किसी समुदाय में घर घर जा करके उनकी जो समस्या होती है बीमारी से जुड़ी हुई, या फिर जो समस्या वो बताती है या ये खुद देखती है, आकलन करती है जिसका, उस समस्या को का हल करती है या उस समस्या का हल बताती है। तो ये होती है गृह मुलाकात। तो गृह मुलाकात किस लिए करते हैं, कोई एक रीज़न होगा किस वजह से करते हैं, क्योंकि जो ये गृह मुलाकात होती है इससे बहुत सारी जो बीमारियां होती हैं जो हमें नहीं पता होती हैं कि उस समुदाय में कौन सी बीमारी चल रही है, वो बाहर निकल के आती हैं, उनकी समस्याएं हम खोज पाते हैं। तो इसलिए क्या है, गृह मुलाकात ज़रूरी होती है। तो एक एक करके देखेंगे कि क्या क्यों ज़रूरत है गृह मुलाकात की। तो जो सबसे पहले वजह है गृह मुलाकात की वो ये है कि स्वच्छता और स्वास्थ्य शिक्षा। जो स्वच्छता होती है वो बहुत ज़रूरी होती है हमारे लिए, एक समुदाय के लिए, किसी भी अस्पताल के लिए, किसी भी एक सिंगल इंसान के लिए वो क्या है, ज़रूरत होती है उसकी, चाहे हर प्रत्येक व्यक्ति के लिए ज़रूरत होती है। तो जो ये स्वच्छता है वो कैसे की जाती है, क्यों ज़रूरत है, ये सारी चीज़ें बताने के लिए क्या है, एक महिला स्वास्थ्यकर्मी क्या है, गृह मुलाकात करती है, स्वास्थ्य शिक्षा देती है किसी भी बीमारी से जुड़ी हुई बात के लिए और किसी भी ऐसी बात के लिए जिससे क्या है जो समुदाय है उसका भला हो सके। और इसका जो दूसरा रीज़न है वो ये है कि जो योजनाएं अभी तक उस गांव में या उस समुदाय में नहीं पहुंची हैं उसको क्या है वहां तक पहुंचाना। उसके बाद जो दूसरा इसकी वजह है कि जो आ, महिला होती है और जो शिशु होता है उसको क्या है अच्छी से अच्छी क्या है देखभाल प्रदान करना, जो प्राइमरी हेल्थ केयर होती है, मतलब कि प्रारंभिक स्वास्थ्य देखभाल जो होती है उसको प्रदान करना। क्योंकि जो प्रारंभिक स्वास्थ्य देखभाल होती है ये जब तक हम नहीं देंगे, जो एक व्यक्ति है उसका क्या है वो आगे की तरफ नहीं बढ़ सकता है। क्योंकि जो रेफरल सिस्टम होता है, मतलब जो प्रणाली होती है इलाज की, उसके लिए क्या है सबसे पहले प्रारंभिक देखभाल होती है, उसके बाद फिर अलग लेवल पे हॉस्पिटल में क्या है जो पेशेंट है उसको भेजा जाता है। तो ये ज़रूरत होती है इसकी। उसके बाद अगर हम नेक्स्ट बात करें कि क्या वजह होती है, तो जो छोटी छोटी समस्याएं होती हैं जैसे रक्तचाप की समस्या हो गई और मूत्र की जांच करने की समस्या हो गई, ये सारी समस्याएं क्या है गृह पे रह के ही, मतलब घर पर रह के ही क्या है इन समस्याओं को हम लोग हल कर सकते हैं। तो जो महिला स्वास्थ्यकर्मी होती है वो यहाँ पर आ करके और ये सारी समस्याओं को हल कर सकती है। या फिर जो भी जो बीमारियाँ होती हैं घर के अंदर, क्योंकि जो कुछ इंसान ऐसे होते हैं जो हॉस्पिटल नहीं जा सकते हैं, तो जो महिला स्वास्थ्यकर्मी होती है वो घर आकर ही उस बीमारी का पता लगाती है, उससे कैसे उस बीमारी का कैसे हल कर सकते हैं वो बताती है, या फिर वो उस समस्या को हल करके जाती है। तो ये क्या है, ये भी एक इसका क्या है रीज़न है, किस वजह से कर रहे हैं। उसके बाद अगर हम अगली बात करें तो सिद्धांत कि गृह मुलाकात का क्या सिद्धांत होता है। तो गृह मुलाकात के सिद्धांत, जो पहला सिद्धांत है वो है स्वास्थ्य शिक्षा। हमें किसी भी समुदाय में क्या है स्वास्थ्य शिक्षा देनी चाहिए, क्योंकि जो स्वास्थ्य शिक्षा होती है उसको लोग सुनेंगे तो अपने जीवन में क्या है लाएंगे और उसकी वजह से क्या होगा, बहुत सारे बदलाव होंगे। जो बहुत सारी बीमारियां ऐसी हैं जो स्वास्थ्य शिक्षा से ही कम की जा सकती हैं। उसके बाद अगर हम अगली बात करें तो स्वास्थ्य शिक्षा के बाद अगर हम देखें कि जो ये कम्युनिकेबल डिजीजेस हैं, मतलब जो संक्रामक जो बीमारियां हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ रही हैं, इनको कम करने के लिए भी क्या है गृह मुलाकात ज़रूरी होती है। उसके बाद जो एक जो महिला स्वास्थ्यकर्मी जा रही है गृह मुलाकात के लिए, उसको क्या है उसके अंदर लचीलापन होना चाहिए। जो भी समस्याएं हैं उस परिवार में उसको उनके हिसाब से उनका निवारण करना चाहिए। अगर वो किसी एक सख्त परिवार में गई है तो उसको उसके हिसाब से उनका निवारण करना है, अगर वो मिडिल क्लास फैमिली में गई है तो उनके हिसाब से उसका निवारण करना है। तो जो एक महिला स्वास्थ्यकर्मी होती है उनको क्या है ये सारी चीज़ें देखकर क्या है आगे की समस्याओं का हल देखना चाहिए। उसके बाद जो एक अवकलन होता है, मतलब कि एक जो पेशेंट है या एक फैमिली है उसको ऑब्जर्व करना है। ऑब्जर्व मतलब देखना है कि कौन सी समस्या ज़्यादा है, उसी समस्या के बारे में उनको सबसे पहले बताना है। और अगर हमें पहले से पता है कि उस समुदाय में किस परिवार या किस व्यक्ति को ज़्यादा समस्या है, कौन सी समस्या गंभीर है, तो सबसे पहले हमें उस समस्या का हल करना है। तो इसलिए जो महिला स्वास्थ्यकर्मी है उसको क्या है उस गांव के बारे में, उस समुदाय के बारे में पूर्ण जानकारी होनी चाहिए। अगले अगर हम बात करें तो क्या है साफ साफ शब्दों में जो भी बीमारी या जो परेशानी उस घर में आपको मिली है वो उनके घर वालों को बताना है, ताकि उस समस्या को जल्दी से जल्दी क्या है हल किया जा सके और जो योजनाएं उनके लिए बनाई जा सकती हैं उस योजना को बनाया जा सके। उसके बाद अगला अगर हम बात करें कि क्या सिद्धांत है, तो जो वहाँ का मुखिया होता है उसको क्या है जिस परिवार में समस्या मिली है उस समुदाय में, उसको उनसे बताना है, उनसे वार्तालाप करनी है, ताकि जो समस्या है उनको वो अपने लेवल पे क्या है उनकी योजना बना सके और उसको उस समस्या को हल कर सके। उसके बाद अगर हम अगली बात करें तो वार्तालाप, अगर हम किसी परिवार में जा रहे हैं, किसी व्यक्ति से मिल रहे हैं, तो वार्तालाप अच्छे से होना चाहिए ताकि वो अपनी बात आपसे कह सके और आप उससे अपनी बात कह सकें, जिससे कि क्या है बहुत सारी समस्याएं ऐसी होती हैं जो वार्तालाप करने से हल हो जाती हैं।
उसके बाद मैंने अभी आपको बताया कि सिद्धांत क्या होता है, किस लिए गृह मुलाकात ज़रूरी होती है। अब मैं बताऊंगी कि हमारा क्या रोल है, हमारी क्या भूमिका है गृह मुलाकात में। तो हमारी क्या भूमिका है, एक नर्स की क्या भूमिका है। सबसे पहली जो उसकी भूमिका होती है स्वास्थ्य शिक्षा देना। स्वास्थ्य शिक्षा एक महत्वपूर्ण विधि है किसी भी परेशानी के हल के लिए, तो स्वास्थ्य शिक्षा देनी है। उसके बाद जो हमारा वार्तालाप का जो तरीका है वो एक नर्स को पता होना चाहिए कि कैसे बात करनी है किस परिवार से या कहाँ पर किस शब्द का प्रयोग करना है। उसके बाद जो महिला स्वास्थ्यकर्मी होती है उसको उस गांव के बारे में पूर्ण जानकारी होनी चाहिए, गृह मुलाकात के सिद्धांत और उसका किस वजह से कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें क्या है एक जो महिला स्वास्थ्यकर्मी है उसको पता होना चाहिए। और उसके बाद जो महिला स्वास्थ्यकर्मी है जो भी उसने वहाँ डाटा, ज़रूरत की चीज़ें जो भी उसको वहाँ से जानकारी मिली है उस चीज़ को वो क्या है C H C, P H C या सब सेंटर पे दे, जिसकी वजह से ये सारी चीज़ें गवर्नमेंट के पास पहुँचे और उनको समाधान करने के लिए उस समस्याओं को क्या है एक योजना बनाई जा सके। तो इसलिए क्या है एक नर्स का जो भूमिका है वो बहुत महत्वपूर्ण है गृह मुलाकात के दौरान। So this is for today all topic. This is Kirti signing off. Bye for the next video.